गुंबद के नीचे गुंबद, स्वास्तिक, भगवान शंकर का त्रिशूल, ओम, सत्यम किम प्रमाणम, समझे?
दो इसमें, हाँ, दो, हाँ सुन लीजिए, दो पॉइंट से पहली बात तो यह है कि जो वीडियो आए हैं वो फैब्रिकेटेड है या ओरिजिनल है, और जब अदालत ने इस बात को कहा कि ये वीडियो नहीं सर्कुलेट होना चाहिए, कैसा सर्कुलेट हो रहे हैं। दूसरी बात, ये वीडियो बोली लगाकर बेचे जा रहे हैं 3 लाख रुपए में, मेरे पास प्रमाण है। दूसरी बात, अगर ये वीडियो सच भी साबित होता है तो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 और बाबरी मस्जिद वर्डिक्ट 2019, उसको मानते हुए ये बात है कि मस्जिद थी, मस्जिद है और ता-क़यामत तक इंशाअल्लाह मस्जिद रहेगी।
नहीं नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड, कयामत तक जाने की जरूरत नहीं है।
और अगर कोई इस तरह की आस्था से देश नहीं चलेगा, किसी की आस्था सुप्रीम नहीं है, आस्था इक्वल है, इस देश को आस्था से नहीं रन किया जाएगा सर।
हिंदू, हिंद, जी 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 जी, सनातन, जी, नहीं, बिल्कुल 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 आपकी बात उत्तेजित।
इस बात को बहुत स्पष्टता से कह दें कि भारत का मुसलमान और अमन पसंद लोग ये तय कर चुके हैं कि किसी भी मस्जिद मंदिर पर कोई और विवाद नहीं।
अरे इतने सारे प्रमाण देखकर आप, अच्छा एक सेकंड, आपने, आपने बोला कि मस्जिद है और मस्जिद रहेगी, कयामत तक मस्जिद रहेगी। आ, सनातन धर्म में कहा जाता है कि कयामत हो और तू आए, यानी महादेव आए, कयामत हो और महादेव आ जाए।
हेलो,
लेकिन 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 शादाब, मेरा पॉइंट ये है, मेरा पॉइंट ये है, आपको आवाज मिल रही है शादाब मेरी?
ना पता, पता ना दो कट्टे रह रहे हैं,
शादाब आपको मेरी आवाज मिल रही है? शादाब,
ती, तीस बाई।
लगता है, लगता है आवाज उन तक नहीं जा पा रही है। लेकिन मैं महामंडलेश्वर का रुख करता हूं, हरि चेतनानंद जी का। हरि चेतनानंद जी, पहले तो आपका अभिनंदन है, आपने हमारे न्योते को स्वीकार किया और आप इस कार्यक्रम में आए, आपका अभिनंदन है। आ, हरि चेतनानंद जी, ये जो दावा किया जा रहा है हिंदू पक्ष की तरफ से और जो विस्तार से सबूत सामने आ रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं? अब जो वीडियो दिखाए हैं अभी NEWS18 पर हमने हमारे कार्यक्रम आर पार में, उस पर आप क्या कहना चाहते हैं? जिसमें गुंबद के नीचे गुंबद है, स्वास्तिक का निशान है, त्रिशूल है, ओम है, मंत्र है।
देखो, सत्यम किम प्रमाणम, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, इतने प्रमाण वहाँ मिल चुके हैं, अब हमें प्रमाण देने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। गुंबज के नीचे गुंबज, वहाँ त्रिशूल और वहाँ डमरू का होना और वहाँ ठीक वजू खाने के सामने नंदीश्वर का होना, ये इस बात का प्रमाण है कि वहाँ मस्जिद नहीं थी। जैसे अभी वारिस पठान जी कह रहे थे वहाँ मस्जिद थी, वहाँ मस्जिद है, वहाँ मस्जिद रहेगी, ये बिल्कुल सफ़ेद झूठ है। ये वहाँ न मस्जिद थी, न है, न रहेगी। अगर वहाँ मस्जिद होती तो ये चिन्ह कहाँ से दिखाई देते। और ओवैसी जी ने जो कहा वो भी बहुत गलत कहा है, कोई भी वीडियो एडिट नहीं किया गया है।
कोई कोई गलत गलत फोटोग्राफी नहीं की गई है। वो चिन्ह वहाँ थे तो वो चिन्ह जब वहाँ है तो इसका मतलब वहाँ मन, वहाँ मंदिर था। और औरंगजेब ने जो ज्यादती की है और उस ज्यादती को इनको स्वीकार करना चाहिए। और हमारा इनसे कहना है, ये उदात्त भाव दिखाएं और उस स्थान को, ये हिंदुओं को करोड़ों लोगों की आस्था का जो केंद्र है वो उसको सौंपें ये, और तुरंत सौंप देना चाहिए इनको। और हम लोगों ने अयोध्या के मामले पर भी इन लोगों से कहा था कि आप बड़ा दिल दिखाओ, लेकिन ये बड़ा दिल दिखाते ही नहीं है। समस्या तो ये है, ये कभी कहते हैं ये एडिट की हुई है, ये फोटोग्राफी गलत है, ये ये गलत है, ये गलत है, और आने वाले समय में कहीं ये ये ना कह दें कि हम भी गलत हैं। जब ये अपने को ही सही नहीं मानते हैं तो ये तथ्यों को कैसे सही मानेंगे।
जी जी जी।
इतने प्रमाणों के बाद इनको प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, इसको स्वीकार करना पड़ेगा कि वहां जो जो प्रमाण दिखाई दे रहे हैं। और आप देखें, हमारे यहाँ ये कहा गया है कि कोई भी जो देवालय है वो शिवालय के बिना अधूरा है, और जहां शिवालय है आप देखना हर शिवालय में भारतवर्ष में आप किसी गांव में चले जाओ, किसी शहर में चले जाओ, किसी नदी के किनारे चले जाओ, किसी तालाब के किनारे चले जाओ, किसी कुएं के किनारे चले जाओ, वहां आपको महादेव का मंदिर दिखाई देगा और महादेव के मंदिर के ठीक सामने आपको नंदी दिखाई देंगे। नंदी धर्म का स्वरूप है। और मेरा यही कहना है, ओवैसी जी से भी यही कहना है, वारिस पठान जी से भी यही कहना है, जिद छोड़ो, जिद से नुकसान होता है और जिद से नुकसान ना हो, आप जिद मत करो। और ये, ये मंदिर है और आप इसको शहर से इसको जो है सौंप दीजिए।
जी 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 वारिस वारिस का रुख करता हूँ। वारिस जी, महामंडलेश्वर जी को आपने सुना जो वो अपने विचार को रख रहे थे। क्या आपको लगता है कि सत्यम किम प्रमाणम जैसे कहा जाता है, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम जैसे कहा जाता है, क्या आपको लगता है काफी चीजें बोल रही हैं? और आप कह रहे हैं कि अगर ये सब कुछ सच भी है जैसा असद ओवैसी ने बोला और इस पैनल में भी आ, आ, बोला थोड़ी देर पहले शादाब चौहान ने, अगर ये सच भी है तो हम एक्ट का हवाला देंगे। एक बात मुझे बताइए।